हेलो गाइज, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। गाइज, आप सभी की शिकायत थी कि सरस्वती डिपॉट का हमने डिटेल रिव्यू नहीं किया है, तो गाइज लेट हो गए थे, थोड़ा सा घर के कामों में उलझे थे इस वजह से। तो आज हम इस वीडियो में सरस्वती साड़ी डिपोट का करने वाले हैं डिटेल रिव्यू। फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को इसका लास्ट डेट है, तो हम ये भी जानेंगे कि क्या लास्ट डेट अप्लाई करना चाहिए नहीं, सेफ है या नहीं, latest subscription details, latest grey market premium क्या चल रहा है, हर एक चीज आपको सरस्वती के बारे में बताऊंगा। बस आपको करनी है दो इंपॉर्टेंट चीजें, एक तो वीडियो में अंत तक बने रहना है ताकि सारी जानकारी सही तरीके से समझ आ सके। दूसरा गाइज, आपको डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां पे इस तरीके से जैकपॉट गेनर लेवल्स मिल जाते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे छोटे पॉइंट्स तो मिलते ही मिलते हैं, उसके साथ ही गाइज यहाँ पे स्विंग शॉर्ट टर्म के साथ बढ़िया तीन सौ, छह सौ, चार सौ, आठ सौ पॉइंट तक के जैकपॉट गेन वाले निफ्टी, बैंक निफ्टी, स्टॉक्स के level, swing short term levels मिल जाते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में नंबर एक पे है, जरूर ज्वाइन करना। नंबर दो पे न्यूज चैनल का, जहां पे सारी आईपीओ और मार्केट की इंपॉर्टेंट न्यूज आती है। और नंबर तीन पे Instagram का लिंक है, मिस मत करना, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं गाइस और बात करते हैं सरस्वती साड़ी डिपॉट के बारे में। गाइस आईपीओ की डेट्स की बात करें तो आईपीओ ट्वेल्थ को ओपन हुआ था, फोर्टीन को क्लोज होने वाला है, सिक्सटीन को इसकी अलॉटमेंट डेट है और ट्वेंटी अगस्त को इसकी लिस्टिंग डेट है। बात करें इस प्राइस बैंड की तो वन सिक्सटी का प्राइस बैंड रखा गया और ये जो प्राइस बैंड है वो स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे है, यानी कि स्प्लिट नहीं हुआ है। और जो साइज है वो बहुत ही छोटा है, one sixty point zero one crore का। मजे की बात यह है कि इस छोटे से साइज में भी 56 करोड़ फ्रेश इशू है, बाकी बचा हुआ ओएफएस रखा गया है। और इस छोटे से साइज में 35% का कोटा रखा गया है रिटेलर्स के लिए, जो कि बहुत अच्छी बात है। अभी आपने आज के दिन यूनिकॉमर्स की लिस्टिंग का देखा ही, थोड़ी देर बाद आपको आफ्टर लिस्टिंग स्ट्रेटजी वीडियो मिल जाएगी यूनिकॉमर्स, Firstcry की और ओला के बारे में बता दूंगा। तो उसमें आपने देखा भाई सीधे सीधे डबल हुआ है, क्योंकि साइज छोटा था, मार्केट का सिनेरियो पॉजिटिव रहा और हमें अच्छा गेन देखने को मिला। तो सेम स्टोरी यहाँ पे साइज के हिसाब से बन सकती है। और पॉजिटिव बात है कि उस आईपीओ में दस परसेंट का पोर्शन रखा गया था रिटेलर्स के लिए, इसमें थर्टी फाइव परसेंट रखा गया है, तो ये चीज एक पॉजिटिव है, ठीक है। तो आगे बढ़ते गए और कंपनी के बिजनेस पे नजर डाल लेते हैं। कंपनी नाइनटीन नाइनटी सिक्स में इनकॉर्पोरेट हुई थी, यानी कि काफी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, अराउंड सत्ताईस अट्ठाईस साल से ज्यादा एक्सपीरियंस हो गया। कंपनी जैसा कि नाम से पता चल रहा है, सरस्वती साड़ी डिपॉट जो है वो मैन्युफैक्चर करती है और होलसेल में सेल करती है वुमेन्स ड्रेसेस को, ठीक है। यहाँ पे गाइस बात करें हम इनके मेन प्रोडक्ट की, तो गाइस साड़ी इनका मेन प्रोडक्ट है, उसके साथ ही ये kurti, dress material, blouse pieces, lehenga, bottoms भी सेल करते हैं। और गाइस ये कंपनी का आप बिजनेस का साइज का अंदाजा इस बात से लगा सकते हो, कंपनी नाइन हंड्रेड सप्लायर्स से प्रोडक्ट को लेके डिफरेंट स्टेट्स में सेल करती है और अराउंड तीन लाख एसक्यूज इनके कैटलॉग्स में है। कंपनी मेजोरिटी में साउथर्न और वेस्टर्न रीजन में सेल करती है, जिसमें महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, तमिलनाडु शामिल हैं। और करीब दो हज़ार चौबीस के फाइनेंशियल ईयर में तेरह हजार से ज्यादा यूनिक कस्टमर्स को ये प्रोडक्ट अपना सेल कर चुकी है। तो यहाँ पे कंपनी का जो बिजनेस है सब बहुत बड़ा नहीं कहूंगा, साइज के हिसाब से आप अंदाजा लगा सकते हो, बट ठीक है, मतलब डिमांडिंग से बिजनेस है और भाई वुमेन्स वेयर वाले जो कपड़े होते हैं ना, इसमें डिमांड बनी ही रहती है। बट यहाँ पे कोई बहुत तोड़ू फोड़ू सा बिजनेस नहीं है, तो बहुत ज्यादा हाई फाई उम्मीदें हम ना लगाए बिजनेस से तो बेहतर है। हाँ, एक ग्रोथ इसमें हमेशा बनी रह सकती है और ये चीज हम इस कंपनी के फाइनेंशियल डेटा से समझ लेंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं हम इसके फाइनेंशियल डेटा 2022, 23, 24 का पूरा डेटा हमारे पास अवेलेबल है। अगर जो एसेट की बात करें तो एसेट में हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। रिवेन्यू की बात करें तो रिवेन्यू हमें 550, 603 और 612 करोड़ का देखने को मिल रहा है। 2022-23 में अच्छी जंप देखने को मिली है, बट 2023 और 24 में कह सकते हो फ्लैट सा ऑलमोस्ट। लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी में ऐसा नहीं है, प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत ही शानदार जंप देखने को मिल रही है, 12.31 करोड़ का, उसके बाद 22.97, फिर 29.53। उसके बाद देखिए नेटवर्थ काफी बेहतर है और कंपनी को सिर्फ 43.49 करोड़ की बोरोइंग है। तो यहाँ पे ओवरऑल जो फाइनेंशियल डेटा है बहुत तोड़ो फोड़ो सा नहीं है, लेकिन कंपनी पॉजिटिव है और कंपनी अच्छा अर्न कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे फाइनेंशियली डेटा जो है वो ओके ओके से कहूंगा। और जो डेट है वो 43 करोड़ का है, बहुत हायर साइड नहीं है। जो पैसा उठा रही है इसमें से इन्होंने कुछ स्पेसिफिक नहीं बोला है कि डेट चुकाएंगे, बट कुछ चुका सकते हैं। बहुत ज्यादा दिक्कत मुझे लगता है कि डेट का रहने वाला है, थोड़ा बहुत देगा भी तो लॉन्ग टर्म में देगा, अदरवाइज फाइनेंशियली कंपनी स्टेबल दिख रही है। तो बिजनेस वाइज ठीक है कंपनी, बहुत आउटस्टैंडिंग नहीं कहूंगा, ओके कहूंगा, और फाइनेंशियली भी बढ़िया है, ठीक है। अगर जो इंडिकेटर्स की बात करें तो आर ओ सी आर ओ बहुत बढ़िया है, 5864 का डेट रेशियो 0.5 से थोड़ा सा ज्यादा है, स्लाइटली ज्यादा है, बहुत ज्यादा भी नहीं है, 0.67। आर एन डब्ल्यू बहुत बढ़िया है, प्राइस टू बुक के लिए थोड़ा सा हायर साइड है, बट ये प्रॉफिट अच्छा बनाए तो कम हो सकता है। और जो पैट मार्जिन है वो लोअर साइड है थोड़ा सा 4.83, बट जब आर ओ सी आर ओ थोड़ा हायर साइड हो तो ये चीजें कहीं ना कहीं एडजस्ट हम कर लेते हैं, ठीक है। अगर जो हम इस कंपनी के पीयर कंपैरिजन की तरफ बढ़े तो इस देख सकते हो इसका पी 23.05 निकल के आ रहा है, और पीयर कंपैरिजन करने जाएंगे तो गो फैशन से कंपैरिजन में तो सस्ता है, बट साई सिल्क से कहीं ना कहीं महंगा है, ठीक है। यहाँ पे जो 17 का पी देख रहा है ये अलग सिनेरियो है, आप इस पी को ही काउंट करके फिलहाल चलो 23.05 वाला, ठीक है, इससे ही कंपैरिजन करो ज्यादा बेहतर है। तो साई सिल्क से कहीं ना कहीं स्लाइटली हायर साइड है और गो फैशन से सस्ता है। तो प्राइस बैंड जो है वो मैं कहूंगा ठीक ठाक सा रखा गया है, बहुत सस्ता भी नहीं है और बहुत ज्यादा महंगा भी नहीं है, थोड़ा सा प्रीमियम वैल्यूएशन मांग रही है, मतलब स्लाइटली महंगा है बट बहुत ज्यादा महंगा नहीं कहा जा सकता है। तो ओवरऑल अगर जो इन सारी चीजों को हम एक कंक्लूजन के नजरिए से देखें कि क्या इस आईपीओ में जाना सेफ है, क्या ये भी डबल हो सकता है जैसा कि अभी यूनिकॉमर्स ने किया, तो गाइस यूनिकॉमर्स डेट फ्री कंपनी थी, यूनिकॉमर्स का जो बिजनेस था वो आगे बहुत अच्छा ग्रो कर सकता है। अभी जो इंडियन मार्केट है वो छोटा ही है, उस बिजनेस के लिए आगे बढ़ने ही वाला है, तो उससे कंपैरिजन करना मुझे लगता है बेकार है। बट हाँ, एक डिसेंट सी लिस्टिंग के लिए इस आईपीओ में जाया जा सकता है। बट करंट सिनेरियो में वही है कि भाई अगर जो रिस्क लें, क्योंकि पैसा ज्यादा डाला नहीं गया है, एटलीस्ट एक साइज के हिसाब से भाई अगर यूनिकॉमर्स से हम कंपेरिजन करें तो उसमें पच्चीस हजार करोड़ रुपए डाले गए थे, तो एटलीस्ट यहाँ पे कम से कम बारह तेरह हजार करोड़ रुपए मिनिमम तो डाले जाए, ठीक है, पंद्रह हजार करोड़ रुपए मिनिमम मान लो डाले जाए, तेरह से पंद्रह हजार भी डिसेंट मानूंगा। तो यहाँ पे सब्सक्रिप्शन डेटा का वेट करना चाहिए। अगर जो आप अभी लगाओ तो छोटी मोटी लिस्टिंग इन विथ रिस्क, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि लिस्टिंग इन नहीं मिल सकता, बट अगर जो वेट करके लास्ट दिन जाते हैं तो भाई हो जाता है सेफ, और सेफ्टी में अगर जो गेन मिले तो एक अलग बात होती है, और अगर जो रिस्क के साथ गेन मिले तो वो अलग बात होती है। तो ये चीज का ध्यान रखना है। अब आप चीजों को मिक्स कर देते हो कि भाई सेफ्टी का क्या मतलब है और रिस्क का क्या मतलब है, तो कहीं ना कहीं आपको उस पर थोड़ा सा काम करना चाहिए। अब आपको खुद को पता होना चाहिए कि आप सेफ प्ले करना चाहते हो या रिस्क लेना चाहते हो। तो अगर जो रिस्क लेना चाहते हो तो छोटी मोटी लिस्टिंग के लिए अभी जाना सेफ है, नहीं तो इसमें कम से कम बारह तेरह हजार करोड़ रुपए डल जाए मिनिमम तो ज्यादा बेहतर रहने वाला है। इसका जो सब्सक्रिप्शन डेटा है वो इस न्यूज चैनल पर आपको नेक्स्ट डे मिल जाएगा और दो बजे के अराउंड में फाइनल डिसीजन वीडियो भी डालता हूँ, उसको भी आप देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में तीन नंबर पे Instagram का लिंक बताया है, वहां भी सब्सक्रिप्शन डेटा डालता हूँ, इस न्यूज चैनल पर भी डालता हूँ, दो नंबर पे इसका लिंक बताया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सब्सक्रिप्शन डेटा देख सकते हो, सारा कुछ आपको मिल जाएगा और उसके बाद आप चाहो डिसीजन ले सकते हो या फिर अगर आप रिस्क ले सकते हो तभी भी जा सकते हो। ओवरऑल जो सिनेरियो है वो मैंने आपको समझा दिया। अब ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो क्योंकि भाई अच्छी लिस्टिंग हुई है फर्स्ट क्राई की, ओला का भी सही निकल गया था लिस्टिंग के बाद और यूनिकॉमर्स का तो बहुत अच्छा लिस्ट हुआ है, तो उसकी वजह से मार्केट में जो है वो थोड़ी तेजी है, ग्रे मार्केट में चेयरअप हो रहा है, तो उस चक्कर में भाई जीएमपी बढ़नी तय थी। तो करंट में जो जीएमपी है वो 83 टू 85 निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 53 54% अगेन होता है, ठीक है, और बहुत अच्छी डिमांड निकल रही है। पर जो सब्सक्रिप्शन अच्छा नहीं होता है तो पिट भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अलॉटमेंट के चांसेस भी थोड़े से मुश्किल साइड रहेंगे। तो सारी चीजें अगर जो देखिए भाई तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि सेफ्टी जरूरी है। अब आपका जो भी डिसीजन है वो कमेंट करके बताना क्या करने वाले हो आप। फिलहाल मैं तो रुकने वाला हूँ डे थ्री में, क्योंकि बिजनेस फाइनेंशियल सारा कुछ देखिए इतना ज्यादा सेफ नहीं लग रहा। यूनिकॉमर्स आपको याद होगा मैंने डिटेल रिव्यू वाली वीडियो में पहले दिन बोल दिया था कि लगा सकते हैं, इसमें पैसा आएगा आएगा, बट इसमें थोड़ा सा संशय है और जो चीजें थी वो मैंने आपको बताई दी है, ठीक है। तो करंट सिनेरियो में मार्केट का ओवरऑल सिचुएशन देख के डे थ्री में जाना ज्यादा सेफ रहने वाला है। बाकी आपका खुद का डिसीजन भी होना चाहिए कि आप क्या करने वाले हो इस आईपीओ में, और कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। साथ में वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक भी कर देना। मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, करते रहिए। Thanks for watching guys, please tell this and bye bye for now.